इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, Germany में US बेस में अपने मिग-29 भेजने को तैयार है Poland. Poland ने मिग-29 के बदले अमेरिका से मांगे दूसरे एयरक्राफ्ट। Poland ने दूसरे देशों से की है यूक्रेन की मदद करने की अपील। अमेरिका ने मिग-29 देने के Poland के ऑफर को ठुकरा दिया है। अमेरिका ने कहा है कि US बेस से मिग-29 यूक्रेन भेजने की टेंशन से टेंशन बढ़ेगी। इस वक्त की बड़ी खबर मैं आपको बता दूं, Germany ने भी यूक्रेन को अपने एयरक्राफ्ट देने से मना कर दिया है। ये एक और बहुत बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूं। इसका बाद का एक लेटेस्ट अपडेट है। यूक्रेन की राजधानी कीव को घेरने के लिए रूस ने 64 किलोमीटर लंबा सैन्य काफिला भेजा था, लेकिन वो अब तक मंजिल पर नहीं पहुंच पाया। काफिला इस वक्त कहां है, किन हालात में है, क्या उस काफिले पर भी यूक्रेन की सेना ने काउंटर अटैक कर दिया, इन सवालों के जवाब मिलने मुश्किल है। लेकिन अब यूरोपियन एजेंसी के हवाले से जो खबर आ रही है वो बहुत खौफनाक है। बताया जा रहा है कि रशियन कॉन्वॉय के साथ आए जवान मौसम की मार से बेहाल हो चुके हैं। वहां इतनी बर्फ गिरने लगी है कि रूसी सेना के लिए उनके तोप ही ताबूत बन गए। इस रिपोर्ट में देखें कैसे।
Огонь, огонь! РПГ, заряжай!
रूसी सेना का 64 किलोमीटर लंबा ये काफिला 6 दिन से कीव की चौखट के पास फंसा है। इसमें टैंक हैं, बख्तरबंद ट्रक हैं, मिलिट्री गाड़ियां हैं, जो मैकेनिकल और फ्यूल सप्लाई की वजह से कीव से महज 32 किलोमीटर दूर ही अटक गई। अभी हालात क्या है किसी को नहीं मालूम, लेकिन यूक्रेन में रशियन फौज के लिए ये मुसीबत कुछ भी नहीं है। कीव खारकीव के पास अगले 72 से 96 घंटे में putin की सेना के हजारों टैंक, बख्तरबंद ट्रक और आर्म्ड व्हीकल मौत का डीप फ्रीजर बन जाएंगे। आग के गोले बरसाने वाला 40 टन का रशियन टैंक 40 टन लोहे का फ्रिज बन जाएगा, जिसमें रूस की सेना अगर एक मिनट भी रही तो बेमौत मरेगी। डेली मेल की रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल कीव और खारकीव के इलाके में जहां रूसी सेना मौजूद है, वहां का तापमान -10 डिग्री तक गिर रहा है। अगले 3-4 दिनों में यह तापमान -20 डिग्री तक गिर सकता है। ऐसे में आर्कटिक से चलने वाली हवाओं की वजह से रूसी सेना के टैंक 40 टन के लोहे वाले फ्रिज जैसे बन जाएंगे।
ब्रिटिश आर्मी के हवाले से डेली मेल का दावा है कि अगर तापमान गिरने के साथ साथ रूसी टैंक 40 टन के फ्रीजर बन जाएंगे तो इससे रूसी सैनिकों का मनोबल टूटेगा, क्योंकि रशियन फौज यूक्रेन में आर्कटिक स्टाइल वॉरफेयर के लिए तैयार नहीं है और ना ही उन्हें आर्कटिक स्टाइल वॉरफेयर की ट्रेनिंग ही दी गई है। रिपोर्ट में बाल्टिक सिक्योरिटी फाउंडेशन के डिफेंस सूत्रों का कहना है कि ऐसे में रशियन फौज के पास बचने का एक ही रास्ता होगा, हर हाल में टैंक का इंजन चलता रहे और काफिला मूव करे। लेकिन इस काम के लिए अलग से हजारों टन फ्यूल की जरूरत होगी, जो सप्लाई चेन टूटने की वजह से करीब करीब नामुमकिन है। मतलब ये कि 13 दिन से दुनिया सदी की जिस सबसे बड़ी जंग को देख रही है वो अब और भी खौफनाक होने वाला है। अब तक आसमान से मिसाइलें कहर ढा रही थी, अब आसमानी आर्कटिक हवा काल बनकर टूटेगी।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।